Hello friends, how are you? I think all are fine. So जो बच्चे HPSC का जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है उन बच्चों के बार बार यही कमेंट आ रहे थे कि मैम आपका एग्ज़ाम कैसा हुआ, आपने बताया नहीं, इंटरव्यू की प्रिपरेशन क्यों नहीं करवा रहे आप, आजकल आपकी वीडियो नहीं आ रही, HPSC से रिगार्डिंग क्यों नहीं आ रही। तो मेरा दिल नहीं था ये वीडियो बनाने का, बट यही है बार बार जो आपके कमेंट आ रहे थे उन सभी का जवाब देने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी अगर एक्सक्यूज़ दिया जाता है तो उनको यही लगता है कि भाई अपनी आप बात को ऊपर रखने के लिए एक्सक्यूज़ दिए जा रहे हैं। बट यही था, देखो जिस दिन मेरा HPSC PGT का एग्ज़ाम था उसी दिन मॉर्निंग में जब हम रेडी होके जा रहे थे तो जो हमारा चैनल है वो उसी दिन बंद हुआ था तीन महीने के लिए, उसका मोनेटाइजेशन जो है बंद कर दिया गया था। और एकदम से जब मुझे ये पता चला, क्योंकि देखो जैसा कि मैंने पहले ही आपको हर एक चीज़ डिटेल में बताई हुई है कि मुझे इस चीज़ के बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं थी और इसीलिए मुझे तीन चार साल लग गए थे इस लेवल पर आते हुए, क्योंकि आपको ही पता है हम बार बार ये कहते हैं भी चैनल सब्सक्राइब कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, कितने बच्चे सपोर्ट करते हैं, ठीक है। कोई भी बच्चा जो है ऐसा नहीं होता है जो एकदम से सिर्फ और सिर्फ जब बिल्कुल हंड्रेड परसेंट विश्वास हो जाता है तो उनमें से भी कुछ ही बच्चे जो है चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। और इतने जो है इस लेवल तक मैंने सिर्फ और सिर्फ अपने बल पर इसको पहुंचाया और उसके बाद एकदम से ये पता चलता है कि भाई सारी मेहनत के ऊपर पानी फिर गया। क्यों? क्योंकि यही था कि तीन महीने के बाद भी पता नहीं हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, चल पाएगा या नहीं चल पाएगा, यही डाउट था। क्यों? क्योंकि इन चीज़ों के बारे में कभी आ, कोई नॉलेज ही नहीं थी, ठीक है। तो एकदम से जैसे ही पता चला, फिर उसके बाद जो एग्ज़ाम देने गए, फ़र्स्ट टाइम ऐसा हुआ था जब मुझे एकदम से गाइडलाइन ही नहीं समझ में आ रही थी कि गाइडलाइंस क्या हैं, ठीक है, कि गाइडलाइंस पेपर की क्या है, नेगेटिव मार्किंग है। एकदम से ऐसा हो गया जैसे बिल्कुल कुछ भी जो है आउट ऑफ <laughs> कुछ बच्चों का प्रेशर कि एग्ज़ाम भाई मैम है अच्छा होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें जो है सभी की समझ में ही नहीं आया। क्योंकि वही बात कहते हैं कि एकदम से ऐसा महसूस हुआ जैसे सब कुछ सारी की सारी मेहनत पे पानी फिर गया। और ऐसा इतना ज़्यादा बड़ा नहीं, बड़ी बात नहीं थी, लेकिन वही बात है मुझे नहीं पता था कि भाई ये हो जाता है, कई बार हो जाता है। और तीन महीने के बाद भी देखो अब ठीक भी हो गया, लेकिन यही था पता नहीं ठीक हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। भाई बहुत सारे बच्चे जो हमसे जुड़े हुए हैं, इमोशनली भी जुड़े हुए हैं भाई, क्योंकि हम इमोशनल हैं तो जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं हमारा उसके साथ अटैचमेंट हो जाता है। तो उनके बार बार कमेंट आ रहे थे कि मैम आपने बताया नहीं एग्ज़ाम। तो देखो मेरा HPSC का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें मेरे फिफ्टी फाइव कुछ बने थे, क्यों? क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन रह गए थे, ठीक है, जिसकी वजह से और कुछ नेगेटिव मार्किंग की वजह से। तो बाद में आ, कम से कम भी ट्वेंटी क्वेश्चन तो मैंने पढ़े ही नहीं थे, बाद में फिर उनमें ई फिलअप किया, ठीक है। क्यों? क्योंकि बाद में पता चला कि भाई अगर दस से ज़्यादा आप बगैर फिल किए हुए अगर रखते हो तो आपका पेपर ही चेक नहीं होता है, ठीक है। तो वही है क्योंकि हर एक बच्चे को बताते हैं, हम गाइडलाइंस बताते हैं, भाई वीडियो बनाते हैं, लेकिन उन गाइडलाइंस को हमने जब अपना खुद का एग्ज़ाम दिया तभी उस टाइम पे उनको फॉलो नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि बिल्कुल ही माइंड एकदम से पता नहीं स्लिप हो गया था और उसके साथ साथ एक क्वेश्चंस के बीच में रह गए, जिसकी वजह से तीन क्वेश्चन फिल होने के बाद पता चला कि भाई ये क्वेश्चन बीच में रह गया। <laughs> तो वही है कि बहुत सारे जो है सरकमस्टांसेस पता नहीं क्यों इतना मुश्किल भी नहीं था कि क्वालिफाई नहीं कर पाए, बहुत सारे बच्चे ने क्वालिफाई किया है। तो वही है, फेस ही नहीं कर पा रहे थे। जब बच्चे पूछ रहे थे कि मैम आपका क्वालिफाई हुआ या नहीं हुआ, नो लिखने, लिख ही नहीं पा रहे थे कि नहीं हो पाया, ठीक है। लेकिन अब जो है थोड़ा सा कॉन्फिडेंस गेन करके, क्यों? क्योंकि भाई यही है, ये हमारा इसका एग्ज़ाम दिया। और वो कहते हैं ना, मैं हर एक बात में यही कहती हूँ कि शायद जो कुछ होता है अच्छे के लिए होता है, क्या पता इसीलिए बंद हुआ हो कि भाई नेक्स्ट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन आप अच्छे से कर पाओ, ठीक है। और जो ई एम आर एस का है वो मेरा काफ़ी अच्छा पेपर हुआ है, ठीक है। और बाकी रिजल्ट आएगा तब पता चलेगा। और तीन महीने, क्योंकि देखो एक वीडियो बनाते हैं उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, फिर उसको एडिट करने में, उसको डालने में, उसको बनाने में, क्योंकि कई बार हम ऐसा तो है नहीं कि हर एक चीज़ को लिख कर रखते हैं, एज ए टाइम जो माइंड में आता है वही आपके साथ शेयर करते हैं। और इसी वजह से जब मेरा खुद का ही नहीं हो पाया तो मुझे मतलब कॉन्फिडेंस ही नहीं मिल रहा था कि भाई आपके साथ किस तरह से मैं वो वीडियो डालूँ, कि किस तरह से आपको कहूँ कि भाई आप जो है सब्जेक्टिव एग्ज़ाम की तैयारी इस तरह से कीजिए, ऐसा कीजिए। क्योंकि बहुत सारे फ्रेंड्स हमसे जुड़े हुए हैं और वो बार बार यही कहते हैं कि मैम अगर आपका कोई भी अगर टेस्ट ना हो या मार्क्स ना हो तो आप अपनी वो चीज़ें शेयर मत कीजिए, आप पॉजिटिव चीज़ें शेयर कीजिए, क्योंकि उससे नेगेटिविटी मिलती है। मैं तो मानती नहीं कि नेगेटिविटी मिलती है, क्यों? क्योंकि कई सारे बच्चे जब उनको ये पता चलता है कि भाई इनका भी रह गया तो उनको ये लगता है कि हाँ अगर ये अभी भी तैयारी कर रही हैं तो आप भी कर सकते हो। तो नेगेटिव क्यों लेके जाओ भाई, हर एक चीज़ को पॉजिटिव लेके जाओ आप, ज़रूरी नहीं है। बहुत सारे बच्चों का हुआ है भाई, हमारा तो यही है कि कई बहुत सारा टाइम इसमें लगता है एडिटिंग करने में, वीडियो डालने में, तो आपका वो टाइम भी तो बचता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि बहुत बहुत ज़्यादा बच्चे मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। हम तो उसके एक परसेंट भी नहीं कर पाते, क्यों? क्योंकि और ही बहुत ज़्यादा जिम्मेवारी हैं जिनके, जिनमें भी कि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो अपनी पढ़ाई के लिए जितना टाइम मैक्सिमम जितना निकाल पाते हैं उतना निकालते हैं, ठीक है। लेकिन लगे हुए हैं और ये सिर्फ और सिर्फ एक एक कॉन्फिडेंस के साथ कि ज़रूर एक ना एक दिन सिलेक्शन होगा और लेकर रहेंगे, ठीक है। तो सभी आपको भी सभी नेगेटिविटी को एक साइड में रख के और अपनी तैयारी करनी है। और जो बच्चे ये कह रहे थे कि मैम इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें, ठीक है, आप वीडियो क्यों नहीं डालते, तो शायद उनको उस चीज़ का जवाब मिल गया होगा। क्योंकि भाई देखो कोई भी है आ, मतलब खुद को ही रहता है कि भाई खुद का ऑब्जेक्टिव टेस्ट नहीं हो पाया। और कईयों ने कहा भी, अरे तुम्हारा भी रह गया, तुम तो तैयारी करवाते हो, तुम तो एमसीक्यू की वीडियोस डालते, कोई भी एग्ज़ाम होता है उसकी वीडियो डालते हो, तुम तो ये करवाते हो, तुम तो यूट्यूब पर भी पढ़ाते हो, ठीक है, और फिर भी नहीं हो पाया। लेकिन वही है, हर एक को एक्सक्यूज़ नहीं दिए जाते और जो उस चीज़ को सिर्फ और सिर्फ वही समझ सकता है जो इस चीज़ से गुजरा हो, ठीक है। तो जो मेरी पर्सनल जो भी सिचुएशन थी जिस वजह से रहा, देखो कहीं ना कहीं और भी बेस्ट जो है हमारे लिए रास्ता तैयार है, उसके ऊपर हमें जाना है। अब वो देखते हैं भाई कैसे क्या कुछ हो पाया। वैसे तो देखो बहुत ही ज़्यादा इतना फील हुआ भाई आठ साल से, क्योंकि जिस दिन मेरा ये एग्ज़ाम था उस दिन में, क्योंकि मेरा स्क्रीनिंग एग्ज़ाम जब 2017 में हुआ था तब मेरा क्लियर था 2018 में, और जो 18 जून को जब एग्ज़ाम होने वाला था तो मैंने बताया था कि मेरी गुड़िया मेरी डिलीवरी हो गई थी मॉर्निंग में और इवनिंग में एग्ज़ाम था, जिस वजह से स्क्रीनिंग क्वालिफाई होने के बाद भी मैं स्टेट एग्ज़ाम, क्योंकि दो बार वो वैसे कैंसिल हो चुका था, एक बार जाट आरक्षण की वजह से और एक बार पेपर आउट होने की वजह से। तीसरी जो डेट थी वो अठारह जून रखी गई थी और उसी दिन मुझे गुड़िया हो गई थी, डिलीवरी हो गई थी, क्योंकि स्ट्रेस ज़्यादा होने की वजह से कुछ दिन पहले ही डिलीवरी करवानी पड़ी और जिसकी वजह से मैं वो एग्ज़ाम नहीं दे पाई, ठीक है। और अब आठ साल के बाद मौका मिला था और उस मौके को भी जो है इस तरह से गंवाना पड़ा तो बहुत ही ज़्यादा फील होता है। बट ये है कि अभी बहुत सारे एग्ज़ाम और भी आएँगे भाई, ये नहीं है कि एक रास्ता बंद होता है तो सभी रास्ते बंद हो जाते हैं, जी नहीं, एक रास्ता बंद होता है तो बहुत सारे रास्ते खुलते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको ये है, आपको ये देखना है कि आपको जाना किस रास्ते पे है और फुल कॉन्फिडेंस के साथ, और जो जो मैंने पहले गलतियाँ की उन सब चीज़ों को ऑब्जर्व करके चलेंगे भाई, नेक्स्ट टाइम और भी अच्छा स्कोर लेके आएंगे, ठीक है। क्योंकि जो जो गलती हमने पहले की है भाई उन चीज़ों को हम आगे अगर ध्यान नहीं रखते हैं तो उन चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं है। क्यों? क्योंकि तभी आपका एक्सपीरियंस, आपका एक्सपीरियंस जो फ्रेशर्स कैंडिडेट्स हैं उनको तभी मात दे सकता है जब आप अपनी जो पीछे वाली गलतियां हैं उनको ऑब्जर्व करके नेक्स्ट एग्ज़ाम में उन गलतियों को ना दोहराओ, वरना आपका कोई फ़ायदा नहीं कि भी आप एक्सपीरियंस होल्डर हो, फ्रेशर हो, क्योंकि फ्रेशर का दिमाग ज़्यादा है, ठीक है, ये मानते हैं, लेकिन उनके पास हमारे से एक्सपीरियंस कम है। तो वही है, उनकी कुछ अपॉर्चुनिटी है, हमारे कुछ थ्रेट हैं, ठीक है, उन चीज़ों को ध्यान रखना है भाई। हमारी जो हमारी जो स्ट्रेंथ है उसको और भी ज़्यादा स्ट्रेंथ बनाना है, हमारी जो वीकनेस है उसको भी हमें ऊपर तक लेके जाना है, ठीक है। तो बस इतना ही, यही बताना था। और कोई भी किसी भी टाइप की हेल्प चाहिएगी, तो आपकी ज़रूर हेल्प की जाएगी, इंटरव्यू के लिए भी ज़रूर वीडियो बनाई जाएगी। बस सिर्फ और सिर्फ ये था कि बच्चों को ये ना रहे कि मैम का रिजल्ट आया, मैम ने बताया नहीं। और जो बच्चे ये पूछ रहे थे कि मैम HPSC सब्जेक्टिव में आप कितने दे पाए, देखो मैं तो नहीं दे पाई, लेकिन जिन्होंने दिया, जिनसे पता चला भाई कुछ बच्चे इलेवन क्वेश्चन करके आए, कुछ ट्वेल्व करके आए हैं और कुछ ने पूरा भी किया है। जिन्होंने जिन्होंने ये है कि भाई लेंथ कम रखी क्वेश्चंस की, वो पूरा अटैम्प्ट भी करके आए हो। ऑल ओवर जो पेपर था उसका लेवल ना तो ये कह सकते कि भाई ज़्यादा हाई था, ना ये कह सकते कि बिल्कुल ही लो था, ठीक है। पेपर ऑल ओवर ठीक ठाक बना हुआ था, आपके सिलेबस में से बना हुआ था। तो अपनी इंटरव्यू की तैयारी अच्छे से कीजिए, हम तो यही कहेंगे। और अगर आपको किसी भी टॉपिक में किसी भी टाइप की हमारी हेल्प चाहिए तो कमेंट कीजिए। और आपके जो बार बार क्वेश्चंस आ रहे थे आ, कि भाई किस वजह से नहीं डाल पा रहे हो, पता नहीं क्यों बार बार, तो उन चीज़ों को ज़रूर ध्यान में रखना है। और अब हाँ, वो जो एग्ज़ाम था भाई 2016 का था, 2018 का गलती से माइंड से स्लिप हो गया बिल्कुल। 2018 में थी, 18 जून 2016 में 18 जून की डेट थी, ठीक है। तो वो एग्ज़ाम था जो हम नहीं दे पाए थे और उसी का बेसब्री से इतने दिन से, इतने सालों से इंतज़ार कर रहे थे, जो कि हमने गवा दिया। लेकिन यही है क्या नेक्स्ट टाइम वैकेंसी नहीं आएंगी, बिल्कुल आएंगी। और अब आपकी जो डीएसएसबी की है वैकेंसी वो भी आ चुकी हैं। और जो बच्चे जिनका ई एम आर एस में अच्छा एग्ज़ाम हुआ है, भाई अच्छी बात है। और उसके बाद के वी एस की भी आएंगी, ई एम आर एस में भी दोबारा आएंगी, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वैकेंसी आती जाती रहती है, सिर्फ और सिर्फ आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप में कॉन्फिडेंस कितना है, ठीक है। और थोड़ी बहुत अगर इधर उधर बात निकल जाती है तो उसको ज़्यादा मत मैटर लिया करो कि भाई मैम में अकड़ आ गई है, मैम का चैनल चल गया ये इस तरह से, अरे इस क्या चल गया, अभी तो कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है, ठीक है, चलेगा, आप सभी की हेल्प से चलेगा, वो तो पता है भाई, अगर आप हेल्प करोगे तो और भी आगे बढ़ेंगे और वो सिर्फ और सिर्फ आपकी हेल्प से होगा। और इसमें कोई ज़्यादा वो अकड़ वकड़ की बात नहीं होती। जैसे मुझे टाइम मिलता है मैं ज़रूर वीडियो डालती हूँ और आपके कमेंट का जवाब तो आपको पता ही होगा जो हमसे जुड़े हुए हैं, जितना मुझे मालूम होता है आपके साथ ज़रूर शेयर किया जाता है। अगर जिस चीज़ के बारे में मुझे पता ही नहीं है तो मैं कैसे बता सकती हूँ, ठीक है। सो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी, बस यही बताना था क्योंकि बार बार कमेंट आ रहे थे और जब तक जवाब नहीं मिलेगा तब तक बच्चों की <laughs> जो इंटेंशन है वो शांत नहीं होगी। तो यही था भाई, 2016 से वेट कर रहे थे, बट क्या करें, आगे फिर वेट करना है, देखते हैं। अब डीएसएसबी की तैयारी करेंगे और अगर आपको भी हमारे साथ करनी है तो जो जो तैयारी करेंगे आपके साथ वो भी शेयर करेंगे। So thank you so much. अगर हेल्प चाहिए तो हेल्प भी की जाएगी। Thank you.